गैंगस्टर रवि गंगवाल की गिरफ्तारी के लिए सेल की टीमें अगस्त 2019 से ही उसके पीछे लगी हुई थी। हर बार मगर वो पुलिस टीमों को गच्चा देकर निकल जा रहा था। पता चला था कि मोस्ट वांटेड और पचास हजार का इनामी बदमाश रवि दिल्ली से सटे यूपी के हाईटेक शहर नोएडा के सेक्टर 120 में स्थित एक फ्लैट में लंबे समय से छिपकर रह रहा है। तमाम कोशिशों के बाद भी दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल को रवि अब तक हाथ नहीं लग सका। इसी बीच वंचित आरोपी नोएडा सेक्टर 120 से 128 में शिफ्ट हो गया। वहां पुलिस पहुंची तो पता चला कि वो 20 दिन पहले ही उस फ्लैट को भी खाली कर चुका है। सेक्टर 128 नोएडा वाली सोसाइटी से दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल की टीमों को इतना जरूर पता चल गया कि रवि गंगवाल की पत्नी गर्भ से है। कुछ ही महीनों के बाद वो शिशु को जन्म देगी। साथ ही ये भी पता चला था कि इन दिनों रवि गंगवाल दिल्ली के रजिस्ट्रेशन नंबर की नीले रंग की बलेनो कार का इस्तेमाल कर रहा है। डीसीपी प्रमोद कुशवाहा के मुताबिक इस मोस्ट वांटेड अपराधी नरेंद्र उर्फ रवि गंगवाल को गिरफ्तार करने के लिए स्पेशल सेल नई दिल्ली रेंज के सहायक पुलिस आयुक्त एसीपी ललित मोहन नेगी हृदय भूषण के नेतृत्व में एक विशेष टीम बनाई गई थी। दोनों एसीपी के नेतृत्व में बनी टीमों में नई दिल्ली रेंज स्पेशल सेल के इंस्पेक्टर प्रमोद चौहान, इंस्पेक्टर राहुल कुमार को भी शामिल किया गया था। नरेंद्र उर्फ रवि गंगवाल दिल्ली के मदनगीर अंबेडकर नगर इलाके का घोषित बदमाश है। उसके खिलाफ दिल्ली के अंबेडकर नगर, Nemsarai, Harinagar, Sangam Vihar, special cell, Amar colony आदि थाने में 10 से ज्यादा आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। स्पेशल सेल की टीमों को पता चला कि नीले रंग के जिस बलेनो कार का इस्तेमाल बदमाश कर रहा है, उस कार का कुछ दिन पहले ही राजस्थान ट्रैफिक पुलिस से जयपुर में चालान कटा है। स्पेशल सेल की टीमों ने राजस्थान पुलिस की मदद से किसी तरह उस चालान की डिटेल हासिल की। साथ ही अपनी नजरें कार का चालान काटते जाने वाले इलाके के मौजूद स्थित अस्पतालों, नर्सिंग होम्स पर गड़ा दिया। पुलिस टीम को पता चल गया कि जयपुर के वैशाली नगर इलाके में स्थित एक नर्सिंग होम अस्पताल में आरोपी की पत्नी ने अप्रैल 2021 में नवजात शिशु को जन्म दिया है। इसी के साथ हमने सबूत के बतौर अस्पताल प्रशासन को विश्वास में लेकर वहां से आरोपी के नवजात शिशु के जन्म, पता ठिकाना संबंधी व अन्य बाकी तमाम जरूरी जानकारियां हासिल की। इसके बाद पुलिस ने जयपुर नगर निगम से नवजात शिशु का जन्म प्रमाण पत्र भी हासिल कर लिया। इसी बीच पुलिस की दूसरी टीम को वैशाली नगर जयपुर इलाके में आरोपी की नीले रंग की बलेनो कार भी खड़ी दिखाई दे गई। सब कुछ हाथ में आते ही पुलिस टीमों ने 8 जून 2021 को वैशाली नगर जयपुर में जाल बिछाकर आरोपी रवि गंगवाल को दबोच लिया। ऐसे ही ढेर सारी अपडेट के लिए देखते रहिए India Vistar.